नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel clear concepts of engineering में। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले lathe machine के बारे में। तो दोस्तों जो ये lathe machine होती है ये सभी मशीन टूल्स का फादर कहलाती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि नंबर ऑफ ऑपरेशन काफ़ी ईजिली परफॉर्म कर लेती है, जैसे कि facing, reaming, drilling, boring, turning, threading etcetera etcetera. ठीक है दोस्तों, इसका मेन फंक्शन दोस्तों मेटल रिमूव करना होता है किसी भी वर्क पीस से, ताकि हम डिज़ायर्ड शेप का वर्क पीस ऑब्टेन कर सकें। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों चलिए हम पढ़ते हैं construction details of lathe machine के बारे में, किस तरह से ये बनी होती है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारी lathe machine की कंस्ट्रक्शन है। लेफ्ट साइड में हमारे पास हेड स्ट्रोक है, राइट साइड में हमारे पास टेल स्ट्रोक है। जो हेड स्ट्रोक है उसके आगे लग रखा है हमारा स्पिंडल। स्पिंडल में क्या होता है, चक लग रखा होता है। चक में हम क्या करते हैं, वर्क पीस को ग्रैब करते हैं, जो कि हमारा लाइव सेंटर कहलाता है। ठीक है, और जो टेल स्ट्रोक है हमारा, यहाँ पे भी एक स्पिंडल लगा होता है जिसे हम कहते हैं डेड सेंटर। डेड सेंटर इसलिए कहलाता है ये क्योंकि इसमें हम काफ़ी कम वर्क करते हैं, होल्ड मेनली होल्डिंग के काम आता है या फिर ड्यूरिंग थ्रेडिंग हम इसे यूज़ करते हैं। ठीक है, लाइव सेंटर इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि मेनली जो काम होता है हमारे पास मेटल रिमूविंग का, वो हम लाइव सेंटर में करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब जो हमारा मेन पार्ट आता है वो आता है हमारा कैरेज, जो बीच में हमारी यूनिट है। ठीक है, इस कैरेज में काफ़ी सारे पार्ट्स होते हैं। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है एप्रन। एप्रन क्या करता है, पावर प्रोवाइड कराने का काम करता है, जितने ढकने का काम करता है, जितने भी इसके पीछे गियर्स वगैरह हैं इनको ढकता है ये। इसमें क्या लगा होता है, हैंड व्हील होता है। हैंड व्हील ये रहा आपके सामने। तो दोस्तों ये जो हैंड व्हील है हमारा, ये क्या कराएगा, फीड प्रोवाइड कराएगा आगे पीछे को। ठीक है, और दोस्तों इस कैरेज में जो सबसे पहला पार्ट आता है ऊपर में, वो होता है सैडल। सैडल क्या होता है, एक एच टाइप की कास्टिंग होती है। ठीक है, जिसके ऊपर क्या होती है, क्रॉस स्लाइड आगे पीछे मूव करती है। ठीक है, और उसके जस्ट ऊपर होता है दोस्तों कंपाउंड रेस्ट। ठीक है, जिसमें क्या होता है, हमारा टूल पोस्ट क्या करता है, रेस्ट कर रहा होता है। उस टूल पोस्ट में क्या करते हैं, हम टूल को ग्रैब करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है इसमें, वो है हमारी ये लेड स्क्रू। लेड स्क्रू क्यों यूज़ करी जाती है, ऑटोमेटिक फीड देने के लिए। ठीक है, नीचे हमारी फीड रोड हो गई फीड के लिए, यहाँ पे लेग्स हो गए इसको सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए, और ये हमारे पास हैंड व्हील। दोस्तों हाँ, यहाँ पे एक बेड भी होता है, जिसमें क्या होता है, during the removal of metal जितनी भी चिप्स निकलती हैं वो उस बेड में जाके गिरती हैं। उस बेड को फिर साफ़ कर देते हैं, फिर दोबारा इंस्टॉल कर देते हैं। ओके दोस्तों, तो ये हुई दोस्तों कंस्ट्रक्शन डिटेल्स lathe machine की। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। तो दोस्तों अब जो हमारा टॉपिक है वो है main parts of lathe machine.
कौन कौन से वो मेन पार्ट है lathe machine के, चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहला हमारे पास आता है बेड। बेड क्या होती है? हमारे पास मेन बॉडी होती है किसी भी lathe machine की, जो सपोर्ट प्रोवाइड कराती है सारे अदर पार्ट्स को। ठीक है दोस्तों, ये कास्ट आयरन से बनी होती है। क्यों? क्योंकि उसकी क्या होती है, हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है, कंप्रेशन को इजीली रेजिस्ट कर लेता है। और दोस्तों उसकी क्या होती है, हाई लुब्रिकेशन क्वालिटी होती है। ठीक है, वो इजीली क्या होता है, लुब्रिकेट हो जाता है, इसलिए हम क्या करते हैं, कास्ट आयरन को यूज़ करते हैं फॉर मेकिंग बेड। बाकी जितने भी कंपोनेंट होते हैं इसमें क्या होते हैं, बोल्टेड होते हैं। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों इसमें क्या होती है, दो स्लाइड दी गई होती है जो कि हैवी मेटल से बनी होती है। ठीक है, और दोस्तों उस दो स्लाइड्स में क्या होता है, हमारा कैरेज आगे पीछे मूव होता है, टेल स्टॉक भी मूव होता है उसमें। और दोस्तों ये जो दो स्लाइड होती है इनको क्या कहा जाता है, रेल्स कहा जाता है। ठीक है, और हाँ दोस्तों, for easy and smooth movement of carriage हमें क्या करना होता है, इन रेल्स को हमेशा लुब्रिकेटेड कंडीशन में रखना होता है। ठीक है दोस्तों, तो आइए पढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट मेन पार्ट। तो दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट मेन पार्ट है वो है हेड स्टॉक। इसकी जो प्लेसमेंट होती है हमेशा लेफ्ट साइड में होती है बेड के। ये भी कास्ट आयरन से बना होता है due to high compressive strength and lubricative property, high lubricative property. और हाँ दोस्तों, इसके अंदर क्या होती है, इलेक्ट्रिक मोटर और ट्रांसमिशन सिस्टम की क्या होती है, असेंबली होती है। ट्रांसमिशन सिस्टम बेल्ट ड्राइव भी हो सकता है, गियर ड्राइव भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन lathe machine. तो जो ये हमारे पास ट्रांसमिशन सिस्टम और जो इलेक्ट्रिक मोटर की जो असेंबली होती है, ये क्या कराती है, हमें प्राइमरी मोशन प्रोवाइड कराती है। और दोस्तों ये जो हेड स्ट्रोक होता है, इसमें जो चक लगता है हमारे पास स्पिंडल के ऊपर, वो क्या यू आ, काम करता है, वर्कपीस को ग्रैब करने का, होल्ड करने का। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हम कई तरह के चक यूज़ करते हैं हेड स्ट्रोक के स्पिंडल के ऊपर, जो कि हैं three jaw chuck, four jaw chuck, collet, magnetic chuck और फेस क्ले। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब बढ़ते हैं हमारे तीसरे मेन पार्ट पे, जो कि है टेल स्ट्रोक। तो जो हमारे पास टेल स्ट्रोक होता है दोस्तों, वो बेड के ऊपर राइट साइड में होता है। ठीक है, ये मूवेबल पार्ट होता है जो कि रेल्स में मूव कर सकता है। जो हमारे पास दो स्लाइड्स होती है जिनको हम रेल्स कहते हैं, उनके ऊपर क्या करता है, ये स्लाइड हो सकता है। इसके दो फंक्शन होते हैं, एक तो ये सपोर्ट प्रोवाइड कराता है किसी भी वर्क पीस को ड्यूरिंग मशीनिंग, क्योंकि जब लॉन्ग वर्क पीसेज होती हैं वो क्या करेंगी, वाइब्रेशंस के कारण ज़्यादा हिलेंगी, उसको क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड कराता है ताकि क्या करें, ज़्यादा हिले ना और हम इजीली मशीन कर पाएँ, नहीं तो फिर मशीनिंग क्या होगी, इरेगुलर हो जाएगी हमारी। ठीक है, और हमारी प्रॉपर डिजायर्ड शेप नहीं मिलेगी। और हाँ दोस्तों, जो इसका दूसरा फंक्शन है वो ये है कि हम इसमें क्या करते हैं, ड्रिलिंग, रीमिंग और टैपिंग के दौरान टूल को होल्ड करने का काम करते हैं, किसमें, टेल स्ट्रोक में। दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट मेन पार्ट है वो है कैरेज। तो दोस्तों ये हेड स्ट्रोक और टेल स्ट्रोक के बीच में होता है, means in between of head stroke और टेल स्ट्रोक। ठीक है, ये करता है टूल को होल्ड करता है टूल पोस्ट में, और क्या करता है, बेड के हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में क्या करता है, मूव कराने का काम करता है ये कैरेज। तो दोस्तों जो रेल्स होती हैं गाइड बेस, उन पे क्या करता है, ये स्लाइड करता है कैरेज। ये भी दोस्तों कास्ट आयरन का बना होता है due to high lubrication quality and high compressive strength, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हम इसको किसी भी पोजीशन में हम लॉक कर सकते हैं during machining. It consist of many parts, ठीक है। इसमें कई तरह के पार्ट्स होते हैं, एप्रन, सैडल हो गया, क्रॉस स्लाइड हो गई, कंपाउंड रेस्ट हो गया, टूल पोस्ट हो गई, लेड स्क्रू। तो चलिए दोस्तों पढ़ते हैं हम इन कैरेज के मेन पार्ट्स के बारे में। दोस्तों जो पहला पार्ट है कैरेज का वो होता है एप्रन। दोस्तों जो एप्रन होता है हमारा वो क्या होता है, जॉइंट होता है सैडल पे। तो दोस्तों ये एज ए कवरिंग होती है। इसके जस्ट पीछे क्या होते हैं, गियर्स होते हैं, क्लचेस होते हैं ट्रांसमिशन के लिए, ठीक है दोस्तों। फीड रोड भी होती है जो निकली होती है इसके अंदर, तो ये तो पावर प्रोवाइड कराने का काम करता है एप्रन, ठीक है। और दोस्तों हाँ, इसमें स्प्लिट नट्स भी होते हैं। और हाँ दोस्तों, कंट्रोलिंग और मूविंग मैकेनिज्म कैरेज के सारे के सारे इसी में होते हैं, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों हाँ, अब जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है कैरेज का वो है हमारे पास सैडल। और दोस्तों ये जो सैडल है हमारा, ये एच शेप की कास्टिंग होती है, मीन्स जो हमारा अल्फ़ाबेट होता है एच, उस तरह की क्या होती है, कास्टिंग होती है, जो कि कैरेज के जस्ट ऊपर होती है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो सैडल क्या काम करता है, सैडल हेल्प करता है क्रॉस स्लाइड को आगे पीछे मूव करने में मशीन पे, ठीक है दोस्तों। तो अब दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है वो है क्रॉस स्लाइड। दोस्तों जो हमारा क्रॉस स्लाइड होता है ये वो पार्ट है जो सैडल के ऊपर होता है और आगे पीछे मूव करता है सैडल के मदद से। और दोस्तों ये हमें डेप्थ ऑफ कट प्रोवाइड करवाता है, ठीक है, ताकि हम मेटल को रिमूव कर सकें बाय यूजिंग हैंड व्हील। तो दोस्तों अब जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है वो है कंपाउंड रेस्ट, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जो हमारे पास कंपाउंड रेस्ट होता है ये जस्ट ऊपर होता है क्रॉस स्लाइड के। ये क्या करता है, सपोर्ट करता है हमारे टूल पोस्ट को। तो दोस्तों ये जो हमारे पास कंपाउंड रेस्ट होता है, हम इसको किसी भी एंगल पे रोटेट कर सकते हैं हॉरिजॉन्टल प्लेन में क्रॉस स्लाइड के ऊपर, ठीक है। तो दोस्तों हमारा जो अब नेक्स्ट पार्ट है वो है टूल पोस्ट। तो दोस्तों जो टूल पोस्ट होता है ये कंपाउंड रेस्ट के ऊपर प्लेस्ड होता है। तो दोस्तों ये जो टूल पोस्ट होता है इसमें हम क्या करते हैं, कटिंग टूल्स को क्लैम्प करते हैं। कटिंग टूल कोई सा भी हो सकता है, पार्टिंग टूल हो सकता है, नलिंग टूल हो सकता है, किसी भी तरह का कटिंग टूल हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जो lathe machine में जनरली देखा जाता है वो स्क्वायर टाइप का टूल पोस्ट होता है, ठीक है। जो हमारी नॉर्मल मशीनिंग ऑपरेशन होती है उसमें हम जनरली स्क्वायर टूल पोस्ट ही हम क्या करते हैं, प्रेफर करते हैं। बाकी अगर हम नर्लिंग करनी हो या पार्टिंग करनी हो तो फिर हम डिफरेंट टूल पोस्ट को हम यूज़ में लाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब जो हमारा नेक्स्ट मेन पार्ट है कैरेज का वो है लेड स्क्रू। तो दोस्तों ये एक तरह की थ्रेडेड रोड होती है जो कि हमें ऑटोमेटिक फीड प्रोवाइड कराने का काम करती है, ठीक है दोस्तों। और हाँ दोस्तों, इससे हम मेनली थ्रेड्स बनाते हैं इस रोड की मदद से, क्योंकि अगर हम हाथ से थ्रेड्स बनाएंगे तो क्या हो गया, इरेगुलर थ्रेड्स बनेंगे, जबकि ऑटोमेटिक फीड देंगे तो रेगुलर इंटरवल पे रेगुलर थ्रेड्स बनेंगे हमारे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है एसेसरीज ऑफ लेथ। तो दोस्तों जो सबसे पहले हमारे पास एसेसरी आती है वो होती है हमारे पास सेंटर्स। सेंटर्स में हमारे पास आता है पहला लाइव सेंटर, दूसरा आता है डेड सेंटर। तो दोस्तों जो हमारे हेड स्टॉक में फिट होता है, मीन्स जैसे चक हो गया हमारे पास, कॉलेट हो गए, जितने भी तो वो सारे क्या होते हैं, लाइव सेंटर होते हैं, ठीक है। वो क्या होते हैं, रिवॉल्व होते हैं। तो दोस्तों जो हमारा डेड सेंटर होता है वो क्या होता है, हमारा टेल स्टॉक में फिट होता है, ठीक है। ये क्या होता है, रिवॉल्व नहीं होता, ठीक है, मीन्स ये प्राइमरी मोशन नहीं प्रोवाइड कराता, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जो अब हमारे पास नेक्स्ट एसेसरी है वो है हमारे पास चक्स। तो दोस्तों सबसे पहला चक होता है हमारे पास थ्री जो चक, इसको कहते हैं सेल्फ सेंट्रिक चक भी कहते हैं या स्क्रॉल चक भी कहते हैं, ठीक है, या फिर यूनिवर्सल चक भी कहते हैं, ठीक है। ये यूज़ करा जाता है होल्ड करने के लिए किसी भी राउंड या हेक्सागोनल वर्क पीस को, ठीक है। तो दोस्तों ये जो थ्री जो चक है हमारा, ये मेनली यूज़ करा जाता है राउंड या हेक्सागोनल वर्क पीस को पकड़ने के लिए। तो दोस्तों अगर हमारे पास इरेगुलर वर्क पीस है तो हम उसे थ्री जो चक से नहीं पकड़ सकते, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों फिर इरेगुलर के लिए हमारे पास आता है दूसरा फोर जो चक, ठीक है। इसमें क्या होता है, चारों इंडिपेंडेंट रिवर्सिबल जोज होते हैं, ठीक है। इसको करते हैं one by one work piece के अकॉर्डिंग क्या करते हैं, टाइट और लूज करते हैं, ठीक है, जिसके मदद से हमारा क्या होता है, वर्क पीस इजिली ग्रैब हो जाता है, ठीक है। दोस्तों ये क्या करता है, स्क्वायर, राउंड और इरेगुलर शेप के जितने भी वर्क पीसेस होते हैं उनको क्या कहते हैं, इजिली होल्ड कर सकता है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट चक आता है वो हमारे पास मैग्नेटिक चक। क्या करता है, वर्क पीस को होल्ड करता है बाय यूजिंग मैग्नेटिक फोर्सेस। तो दोस्तों अब जो हमारा नेक्स्ट चक है वो है हमारे पास ड्रिल चक। तो दोस्तों ये जो ड्रिल चक है ये जनरली यूज़ करे जाते हैं ड्रिल्स को होल्ड करने के लिए, ग्रैब करने के लिए, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आता है हमारे पास कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों ये जो कॉम्बिनेशन चक होता है ये बेसिकली थ्री जो चक और फोर जो चक का कॉम्बिनेशन है। तो दोस्तों ये जो कॉम्बिनेशन चक है इसमें क्या होता है, हम इंडिपेंडेंटली भी मूव कर सकते हैं हर जोस को, और साथ ही साथ में हम इनको क्या करते हैं, इन सारी जोस को एक साथ भी ऑपरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आता है हमारे पास नेक्स्ट चक, वो है कोलेट चक, ठीक है। ये दोस्तों इसकी शेप थोड़ी अलग होती है बाकी चक से, कोन कोन शेप का होता है थोड़ा, ठीक है। ये होती है हमारी सिलेंड्रिकल वर्क पीसेस जितनी भी होती है उनको होल्ड करने का काम आता है, और ये यूज़ करा जाता है फॉर होल्डिंग स्मॉलर से लेके मीडियम रेंज की जितनी भी वर्क पीसेस होती है हमारे पास उनको ईजिली होल्ड कर सकता है। और इसकी क्या होती है, थ्री जो चक से ज़्यादा बेटर ग्रिप होती है, ठीक है, कोलेट चक की, इसलिए हम एज सब्सटीट्यूट थ्री जो चक के हम कोलेट चक यूज़ करते हैं। दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट चक आता है वो है हमारे पास हाइड्रोलिक चक या फिर एयर चक, ठीक है। ये क्या होता है, जो हमारे पास लार्ज वर्क पीस होती है जिनकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है, उनको होल्ड करने के काम आता है, ठीक है दोस्तों। इसमें क्या होता है, हम हमारे पास सिलेंडर भी होता है, वो एयर सप्लाई प्रोवाइड कराता है, ठीक है। इससे हम लार्ज वर्क पीसेस होल्ड कर सकते हैं ईजिली। तो दोस्तों अब जो हमारा नेक्स्ट एसेसरी है वो हमारे पास कैरियर या फिर लेथ डॉग। दोस्तों ये क्या करता है, वर्क पीस को रोटेशन में क्या करता है, हेल्प करता है, वर्क पीस को इजीली रोटेट हो इसलिए क्या करता है, ये लेथ डॉग हेल्प करता है, ठीक है। ये सीधा भी हो सकता है और बेंट भी हो सकता है, मतलब मुड़ा हुआ भी हो सकता है, ठीक है। तो दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट एसेसरी है वो है हमारे पास ड्राइव प्लेट। तो दोस्तों ये जो ड्राइव प्लेट होती है ये क्या होती है, सर्कुलर शेप की होती है, जिसमें कि छेद होते हैं और क्या होती हैं, थ्रेड्स कटी होती हैं। ये क्या होती है, स्पिंडल की नोज़ में क्या होती है, ईजिली फिट हो जाती हैं। और हाँ दोस्तों, ये जो ड्राई प्लेट होती है इसमें क्या है, होल प्रोवाइड करा जाता है जिसमें हमारी पिन अटैच हो जाती है। और ये हम कब यूज़ करते हैं, जब भी हमारा वर्क पीस होल्ड रखा होता है किससे, स्ट्रेट टेल लेथ डॉग से, ठीक है, जो वर्क पीस की रोटेशन में हेल्प करता है, ठीक है। और दोस्तों जो हमारी नेक्स्ट एसेसरी है वो हमारी फेस प्लेट। तो दोस्तों ये जो फेस प्लेट होती है हमारी, यूज़ करी जाती है वर्क पीस को चक में इजीली होल्ड करने के लिए, ठीक है दोस्तों। दोस्तों जो हमारे पास अब नेक्स्ट एसेसरी है वो हमारे पास एंगल प्लेट। दोस्तों ये एक तरह की कास्ट आयरन की प्लेट होती है जो कि फेस प्लेट के साथ यूज़ में लाई जाती है। ये जो हमारे एंगल प्लेट है ये हम तब यूज़ करते हैं जब हम फेस प्लेट की वर्टिकल सरफेस पे हम वर्क पीस को ईजिली होल्ड नहीं कर पाते, तो क्या करते हैं, हम एंगल प्लेट का यूज़ करते हैं फेस प्लेट के साथ, जिससे हम ईजिली वर्टिकल सरफेस में भी वर्क पीस को होल्ड कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जो हमारे पास नेक्स्ट एसेसरी है अब वो है मैंड्रेल। तो दोस्तों ये जो मैंड्रेल होता है ये क्या होता है, एक तरह का सिलेंड्रिकल बार होता है जिसमें दोनों तरफ से बीच में सेंटर में होल होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो मैंड्रेल एसेसरी है ये हम यूज़ करते हैं जब भी हमें होलो वर्क पीसेस को करना होता है, होल्ड करना होता है, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों मैंड्रेल के अलावा और भी बहुत सारी एसेसरी होती है जैसे कि स्टडी हो गया, फॉलोअर हो गया और अदर तरह के रेस्ट हो गए। और हाँ दोस्तों ये सारी एसेसरीज सब यूज़ में लाई जाती हैं जब हमारे पास लॉन्ग लेंथ के वर्क पीसेज होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो हमारे पास specification of a lathe. Means जब भी अगर कोई लेथ खरीदने जाएगा तो वो स्पेसिफिकेशन, कुछ स्पेसिफिकेशंस देगा कि हमें इस तरह की लेथ चाहिए। तो दोस्तों जो शॉप होगी वो उस तरह की लेथ प्रोवाइड कराएगी, ठीक है। तो सबसे पहला जो स्पेसिफिकेशन है वो है कि लेंथ ऑफ the bed, कितनी लंबाई होती है बेड की, सबसे पहले वो वो बताएगा, ठीक है। दूसरी जो चीज़ है स्पेसिफिकेशन क्या है कि डिस्टेंस कितना है लाइव और डेड सेंटर के बीच में, ठीक है दोस्तों। तीसरी क्या है बात कि बेड किस तरह का है, स्ट्रेट है, सेमी गैप टाइप है या गैप टाइप है, ठीक है दोस्तों। चौथा क्या है कि डायमीटर ऑफ जॉब या वर्क पीस। और दोस्तों पांचवा क्या है, height of centres from the bed, centres की क्या हाइट है बेड से। तो दोस्तों जो छठा है हमारे पास वो है स्विंग ओवर the bed. इसका मतलब होता है कि कितना maximum diameter of work piece हम क्या करते हैं, ग्रैब कर सकते हैं इस। तो दोस्तों जो हमारे पास सेवन्थ स्पेसिफिकेशन है वो है swing over the cross slide. इसका मतलब ये है कि हम कितना maximum diameter of work piece hold कर सकते हैं ताकि during the movement of carriage हमारा कैरेज को हिट ना करे वो वर्क पीस, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आठवां जो स्पेसिफिकेशन है वो है विड्थ ऑफ the bed, कि बेड की कितनी चौड़ाई होगी, ठीक है दोस्तों। नाइन्थ जो स्पेसिफिकेशन है हमारे पास वो स्पिंडल बोर, स्पिंडल का छेद। और दोस्तों जो हमारे पास दसवीं जो स्पेसिफिकेशन है वो है हमारे पास स्पिंडल की स्पीड, कितनी स्पीड में क्या है स्पिंडल हमारा रिवॉल्व होगा। दोस्तों जो हमारे पास इलेवेंथ स्पेसिफिकेशन है वो हमारे पास स्पीड। दोस्तों ये सारी स्पेसिफिकेशन lathe machine की हमें पता होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो आइए दोस्तों अब पढ़ते हैं हम लेथ ऑपरेशंस के बारे में। दोस्तों सबसे पहला जो मेन ऑपरेशन है वो है हमारे पास फेसिंग। दोस्तों जो फेसिंग ऑपरेशन होता है उसमें हम क्या करते हैं, जो वर्क पीस होता है उसकी जो एंड साइड होती है उसमें क्या करते हैं, फ्लैट सरफेस बनाते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, वर्क पीस रोटेट करता रहता है और हम क्या करते हैं, रेडियली फीड देते हैं कटिंग टूल को। तो दोस्तों इसमें हम क्या करते हैं, हमारा वर्क पीस रोटेट करता रहता है और हम जो कटिंग टूल से हम रेडियली फीड देते हैं, वर्क पीस के रेडियस के अलोंग हम फीड देते हैं, जिससे कि हमारी मशीनिंग होती है और फ्लैट सरफेस हमें मिल जाता है। तो दोस्तों जो सेकंड ऑपरेशन हमारे पास वो है हमारे पास फोम टर्निंग। तो दोस्तों ये जो फोम टर्निंग है इसमें क्या करते हैं, हम special kind of tool use करते हैं जिसमें क्या होता है डिफरेंट शेप हो सकते हैं। तो दोस्तों जिस तरह की हमें शेप देनी होती है वर्क पीस की, उस तरह का हम क्या करते हैं टूल यूज़ करते हैं फोम टर्निंग में, ठीक है दोस्तों। तो ये जो टूल होता है दोस्तों ये भी हम क्या करते हैं अलोंग the radius इसको फीड देते हैं, तो जिससे क्या होता है दोस्तों हमें वर्क पीस में वो शेप मिल जाती है। तो दोस्तों अब जो थर्ड हमारे पास ऑपरेशन है वो है हमारे पास काउंटर टर्निंग। तो दोस्तों काउंटर टर्निंग में क्या होता है, इसमें सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का यूज़ करते हैं और एक काउंटर प्रोवाइड कराते हैं, मीन्स काउंटर टाइप से हम क्या करते हैं फीड देते हैं, इस तरह से काउंटर टाइप से हम फीड देते हैं, उसी की शेप हमारी वर्क पीस में बन जाती है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट ऑपरेशन है वो है टेपर टर्निंग, ठीक है। तो दोस्तों ये जो टेपर टर्निंग ऑपरेशन है इसमें भी हम क्या करते हैं, वर्क पीस के एक्सेस ऑफ रोटेशन के हम पैरेलली फीड नहीं देते कटिंग टूल से, जैसे कि हमने काउंटर टर्निंग में भी नहीं दी थी, ठीक है। इसमें क्या होता है, टूल को हम फेड करवाते हैं किसी एक पर्टिकुलर एंगल में, जिस एंगल को हमें वर्क पीस में देना है, जिस एंगल का हमें वर्क पीस में मशीनिंग करनी है उस एंगल पे हम उस कटिंग टूल को सेट करते हैं और टर्निंग करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो ऑपरेशन होता है ये टेपर शेप प्रोवाइड कराने में मदद करता है वर्क पीस पे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट मशीनिंग ऑपरेशन है वो है चैम्फरिंग। तो, तो दोस्तों ये जो चैम्फरिंग होती है इससे क्या होता है, जो हमारी कॉर्नर की एजेस होती हैं किसी भी वर्क पीस की वो क्या होती है रिमूव हो जाती है, ठीक है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या करते हैं चैम्फरिंग करी जाती है और हम फीड इसमें रेडियली भी दे सकते हैं और एक्सियली भी दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों नेक्स्ट जो हमारे पास मशीनिंग ऑपरेशन है वो है पार्टिंग, या फिर इसको कहा जाता है कट ऑफ मशीनिंग ऑपरेशन। इसमें क्या होता है दोस्तों, पार्टिंग टूल यूज़ करा जाता है, ठीक है दोस्तों। पार्टिंग टूल को यूज़ करते हैं और हम क्या करते हैं डायरेक्टली फीड देते हैं अलोंग the radius. तो वो जो हिस्सा होता है जहाँ पे हम टूल को फीड देते हैं तो वहाँ से क्या होता है कट हो जाता है या रिमूव हो जाता है मेटल हमारा। तो दोस्तों जो हमारे पास अब नेक्स्ट मशीनिंग ऑपरेशन है वो है बोरिंग। तो दोस्तों जो ये बोरिंग मशीनिंग ऑपरेशन है इसमें जो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है इसका हम यूज़ करते हैं। तो इसमें करते हैं दोस्तों हम सिंगल पॉइंट कटिंग टूल को हम along the axis of rotation work piece के हम करते फीड देते हैं, ठीक है दोस्तों, जैसे कि दे रखी है यहाँ पे, ठीक है।
और हमारा इनलार्जमेंट हो जाता है उस होल का। तो दोस्तों हमारा जो अब नेक्स्ट मशीनिंग ऑपरेशन है वो है थ्रेडिंग। तो दोस्तों थ्रेडिंग मशीनिंग ऑपरेशन में एक पॉइंटेड टूल यूज़ करा जाता है जिसको हम क्या करते हैं along the axis of rotation हम क्या करते हैं फीड देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जो हमारा अब नेक्स्ट मशीनिंग ऑपरेशन है वो है ड्रिलिंग है। इसमें हम क्या करते हैं एक ड्रिल का यूज़ करते हैं। तो ये जो ड्रिलिंग मशीनिंग ऑपरेशन होता है ये यूज़ करा जाता है होल को प्रोड्यूस करने में, वर्क पीस के अंदर होल प्रोड्यूस हो जाए इसलिए हम क्या करते हैं ड्रिलिंग ऑपरेशन का यूज़ करते हैं। इसमें करते हैं हम कटिंग टूल के रूप में ड्रिल का यूज़ करते हैं और इस ड्रिल को हम कहाँ पकड़ते हैं, टेल स्टॉक में। तो दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट मशीनिंग ऑपरेशन है वो है नर्लिंग। तो दोस्तों ये नर्लिंग मशीनिंग ऑपरेशन में क्या करते हैं दोस्तों, मेटल रिमूव नहीं करते, इसमें क्या करते हैं एक तरह से ग्रिप प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। एक तरह का हैश पैटर्न हम क्या करते हैं प्रोड्यूस करते हैं किसी भी वर्क पीस में फॉर ग्रिपिंग। तो दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट मशीनिंग ऑपरेशन है वो है रीमिंग। तो दोस्तों जो रीमिंग मशीनिंग ऑपरेशन है इसमें हम रीमर का यूज़ करते हैं एज ए कटिंग टूल और इसको हम along the axis of rotation of work piece हम क्या करते हैं फीड देते हैं, ठीक है दोस्तों, जैसे दी जा रही है। इस ऑपरेशन में क्या करते हैं जो हमने पहले ड्रिल कर रखा है होल या फिर ड्रिल करने के बाद बोर कर रखा है होल, उसको क्या करते हैं हम फिनिशिंग देते हैं, उसको फिनिशिंग दे रहे हैं, रफ हो रखी होती है ना अंदर सरफेस, उसको हम करते हैं फिनिशिंग देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट मशीनिंग ऑपरेशन है वो है स्पिनिंग। तो दोस्तों ये जो स्पिनिंग मशीनिंग ऑपरेशन है इसको हम स्पिन फॉर्मिंग भी कहते हैं, मेटल फॉर्मिंग भी कहते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या होता है एक डिस्क या मेटल ट्यूब यूज़ करी जाती है जो रोटेट करती है हाई स्पीड में, ठीक है। इसमें क्या होता है हम मेटल रिमूव नहीं करते, हम एक सिमेट्रिक पार्ट बनाने के लिए इसका क्या करते हैं यूज़ करते हैं इसमें, क्योंकि मेटल रिमूवल नहीं होता, ठीक है। इसको खाली हम क्या करते हैं शेप देने के लिए या फिर सिमेट्रिकल पार्ट प्रोवाइड कराने के लिए हम यूज़ करते हैं इसको। ये सीएनसी लेथ में भी परफॉर्म करा जाता है ऑपरेशन, जैसे कि अदर ऑपरेशंस भी करे जा सकते हैं लेथ सीएनसी lathe machine में, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब पढ़ते हैं हम types of लेथ के बारे में, कितनी तरह की लेथ्स होती हैं। तो दोस्तों जो पहली लेथ होती है वो हमारे पास है स्पीड लेथ। इसमें करते हैं दोस्तों हम एक या दो हम ऑपरेशन काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से कर सकते हैं, लेकिन ये क्या होती है कम वर्सेटाइल होती है, कम ऑपरेशन कर पाती है, ठीक है। इसमें भी कई प्रकार होते हैं स्पीड लेथ में। पहला है वुड वर्किंग लेथ, दूसरा है मेटल स्पिनिंग लेथ, तीसरा है मेटल टर्निंग लेथ, चौथा है पॉलिशिंग लेथ। दोस्तों मैं इन सभी lathe machine के बारे में भी थोड़ा थोड़ा बता सकता था, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती, इसलिए वो कभी और डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों बढ़ते हैं हमारी सेकंड लेथ पे, जो कि हमारे पास इंजन लेथ। दोस्तों ये जो इंजन लेथ होती है इसमें high as well as low power operation हम इजीली परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये इंजन लेथ होती है डिफरेंट लेंथ्स में हमें अवेलेबल होती है मार्केट में, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो लेंथ है हमारी सिक्सटी फीट तक जा सकती है, ठीक है दोस्तों। जितनी भी हमारी मशीनिंग शॉप्स होती हैं ज़्यादातर हमारे पास इंजन लेथ ही पाई जाती है। और हाँ दोस्तों जो हमारे पास इंजन लेथ होती है इसमें क्या होते हैं जो स्पीड रेशियोज होती है उसकी काफ़ी वाइड रेंज होती है हमारे पास। तो दोस्तों अब जो हमारे पास नेक्स्ट lathe machine है वो है टूल रूम lathe machine, ठीक है दोस्तों।
एक तो दोस्तों ये जो lathe machine है ये सबसे वर्सेटाइल मशीन है। इसमें क्या होता है, ज़्यादा बेटर फिनिश हमें मिलता है और ज़्यादा एक्यूरेसी हमें मिलती है इस टूल रूम lathe machine में, ठीक है। स्पीड रेशियो क्या होता है, वाइड होता है इसमें। और दोस्तों इस lathe machine में हम क्या करते हैं, अलग अलग तरह की फीड्स प्रोवाइड करा सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों ये टूल रूम lathe machine बहुत ही अच्छा डिवाइस है किसी भी डाई को मैन्युफैक्चर करने के लिए, ठीक है। और दोस्तों जो अब हमारी नेक्स्ट lathe machine है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, capstan and turret lathe. दोस्तों capstan and turret lathe के बारे में हमेशा एग्जामिनेशन में पूछा जाता है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट lathe machine है। दोस्तों इस capstan and turret लेथ में क्या होता है, जो हमारे पास इंजन लेता है उसका टेल स्टॉक को हटा के हम क्या करते हैं, हेक्सागोनल टूरेट यूज़ करते हैं, ठीक है। और हाँ दोस्तों इससे फ़ायदा क्या होता है, हमारा जो हेक्सागोनल टूरेट है इसमें क्या करते हैं हम नंबर ऑफ टूल्स को हम क्या कर सकते हैं, अटैच करे जा सकते हैं। और हाँ दोस्तों साथ ही साथ में हम क्या कर सकते हैं, इन टूल्स को वर्क पीस के अलोंग फीड दे सकते हैं एक प्रॉपर सीक्वेंस के तहत। और हाँ दोस्तों इस lathe machine से हम क्या कर सकते हैं, नंबर ऑफ आइडेंटिकल पार्ट्स बना सकते हैं कम से कम टाइम। और हाँ दोस्तों अब जो हमारी नेक्स्ट lathe machine है वो है ऑटोमेटिक lathe machine. तो दोस्तों इस जो ऑटोमेटिक lathe machine है इसमें सब कुछ क्या होता है, ऑटोमेटिक होता है। जितनी भी जॉब हैंडलिंग होती है या फिर जितनी मशीनिंग में फीड हम देते हैं ये क्या होती है, ऑटोमेटिक होती है, ठीक है दोस्तों। और हाँ दोस्तों ये काफ़ी हाई स्पीड प्रोवाइड कराती है, हैवी ड्यूटी मशीन्स होती हैं, मास प्रोडक्शन में इनका काफ़ी ज़्यादा रोल होता है, इसलिए हम यूज़ करते हैं मास प्रोडक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि ये कंप्लीट ऑटोमेटिक हमें कंट्रोल प्रोवाइड कराती है। तो दोस्तों अब जो हमारी नेक्स्ट lathe machine है वो है स्पेशल पर्पस lathe machine, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो स्पेशल पर्पस lathe machine है ये नाम से पता चल रहा होगा आपको कि ये एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए ही बनाई जाती है, ठीक है। तो इसके भी कई सारे एग्जाम्पल है, जैसे एक हो गया व्हील लेथ टाइप, दूसरा गैप बेड टाइप, तीसरा डुप्लीकेटिंग टाइप, ठीक है। तो दोस्तों और भी कई तरह की lathe machine होती है, बेंच lathe machine होती है, सेमी ऑटोमेटिक lathe machine होती है, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारा वर्क होल्डिंग डिवाइसेस। जैसे कि नाम से पता चल रहा होगा कि हमारे वर्क पीस को होल्ड करने के लिए जो जो डिवाइसेस यूज़ करे जाते हैं उनको वर्क होल्डिंग डिवाइसेस कहा जाता है, जिसमें हमारे पास आती है face plate, driving plates, rest आते हैं, मैंड्रल्स आते हैं, चक्स आते हैं हमारे पास, ठीक है, एंगल प्लेट्स आती है, सेंटर्स आते हैं, कैरेज लेट डॉग्स आते हैं, ठीक है। मैंड्रल्स क्या होते हैं दोस्तों, जो होलो वर्क पीसेज होती हैं उनको होल्ड करने में मदद करता है। चक्स चक्स यूज़ करते हैं वर्क पीस को होल्ड करने में, ये भी कई प्रकार के होते हैं, पहले बताया मैंने आपको, थ्री जो चक हो सकता है, फोर जो चक हो सकता है, कॉम्बिनेशन चक हो सकता है, मैग्नेटिक चक हो सकता है, कोलेट चक हो सकता है। फिर ये एंगल प्लेट्स, एंगल प्लेट्स क्या होती हैं, जो फेस प्लेट्स के साथ यूज़ करी जाती है, कब, जब वर्क पीस को हम वर्टिकल सरफेस पे हम होल्ड नहीं कर सकते, ठीक है, फेस प्लेट पे, तब क्या करते हैं हम एंगल प्लेट का यूज़ करते हैं।
और फिर आता है हमारे पास सेंटर। सेंटर दो तरह के होते हैं, live centre, dead centre. Live centre उसे कहा जाता है जब हम हेड स्टॉक में कोई स्पिंडल या फिर चक वगैरह हम लगाते हैं, उनको कहते हैं लाइव सेंटर कहते हैं। टेल स्टॉक में अगर हमने कोई स्पिंडल लगाया फिर कोई और टूल लगाया तो हम उसे कहेंगे डेड सेंटर कहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमारे पास फिर आता है कैरियर या लेट डॉग, ये वर्क पीस की रोटेशन में हेल्प कराता है। फिर आती है हमारे पास फेस प्लेट, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया फेस प्लेट यूज़ करी जाती है वर्क पीसेस को अच्छे से होल्ड करने के लिए, ठीक है दोस्तों। दो फिर आती है हमारे पास दोस्तों ड्राइविंग प्लेट, जिसमें क्या होते हैं थ्रेडेड होल्स होते हैं जो कि स्पिंडल नोज में फिट हो जाते हैं। साथ ही साथ में इसमें होल प्रोवाइड करा जाता है जिसमें क्या होती है पिन अटैच हो जाती है। कब कब जब हम स्ट्रेट लेट डॉग हम यूज़ करते हैं तब। फिर आते हैं हमारे पास रेस्ट। ये रेस्ट क्या करते हैं दोस्तों, ये जो लॉन्ग वर्क पीसेज होते हैं इनकी लेंथ बड़ी होती है, उनको होल्ड करने के लिए मदद करते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये हो गए हमारे वर्क होल्डिंग डिवाइसेस। दोस्तों अब आते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जो कि है कटिंग पैरामीटर्स। दोस्तों कटिंग पैरामीटर्स वो पैरामीटर्स होते हैं जो कि मटेरियल रिमूविंग रेट को अफेक्ट करते हैं ड्यूरिंग मशीनिंग ऑपरेशन, ठीक है दोस्तों। इसमें सबसे पहला हमारे पास कटिंग वेलोसिटी, ठीक है, ये क्या होती है relative velocity between work piece and tool. और दोस्तों इसको हम एक्सप्रेस करते हैं मीटर पर मिनट में। इसका जो फॉर्मूला है वो है V C is equals to pi D N upon thousand, ठीक है, जिसमें डी हमारा क्या है डायामीटर ऑफ वर्क पीस और एन जो हमारा स्पिंडल स्पीड है, ठीक है दोस्तों। सेकंड हमारे पास आता है फीड। फीड क्या होती है दोस्तों, displacement of the tool relative to the work piece in the direction of feed motion. तो दोस्तों फीड का मतलब क्या हुआ, हमारा टूल जो है कितना डिस्प्लेस हुआ जिस साइड को हमने फीड दी वर्क पीस के रिलेशन में, ठीक है, और इसको हम एक्सप्रेस करते हैं मीटर पर मिनट में, ठीक है। तो दोस्तों तीसरा हमारे पास आता है cutting parameter uncut chip thickness. ये क्या होती है, it is the thickness of the layer of the material being removed by the cutting tool in the direction of the feed motion. ये जो अनकट चिप थिकनेस है ये वो थिकनेस है किसी भी वर्क पीस के मटेरियल के लेयर की जो कि रिमूव होने वाली होती है कटिंग टूल के फीड मोशन के दौरान, ठीक है। तो दोस्तों जो फोर्थ हमारे पास कटिंग पैरामीटर है वो हमारे पास क्या है, डेप्थ ऑफ कट। जैसे कि इसमें लिखा है नॉर्मल मूवमेंट और normal distance between the machined and unmachined surface, ठीक है दोस्तों। इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारे पास परपेंडिकुलर डिस्टेंस है किसकी किसके बीच में, जो हमने मशीन कर दिया है वो, और जो हमारा अनमशीन्ड सरफेस है वो, उसके बीच में जो डिस्टेंस है वो डेप्थ ऑफ कट कहलाएगा हमारा, ठीक है दोस्तों। इसका फॉर्मूला हमारे पास है T is equals to capital D minus small d upon two M M. इसको एक्सप्रेस करते हैं हम एम एम में, ठीक है दोस्तों। जहाँ पे कैपिटल डी है हमारा डायमीटर बिफोर मशीनिंग और जो स्मॉल डी है हमारा क्या है डायमीटर आफ्टर मशीनिंग, ठीक है। अब जो दोस्तों हमारा फिफ्थ पैरामीटर है वो है हमारा मशीनिंग टाइम। तो दोस्तों मशीनिंग टाइम का मतलब ये होता है कि हमारी जो पर्टिकुलर लेंथ ऑफ सरफेस है किसी वर्क पीस को, उसको हमें मशीन करने में कितना टाइम पीरियड लग रहा है उसे हम क्या कहते हैं, मशीनिंग टाइम कहते हैं, ठीक है दोस्तों। इसका फॉर्मूला होता है T is equals to L one upon F, जहाँ पे कि एल वन होता है total distance Tool travelled in the feed direction, जो हमने फीड दी है उस डायरेक्शन में हमारे टूल ने कितना डिस्टेंस मूव करा है वो एल वन कहलाता है हमारा। और जो एफ है हमारा नीचे अपॉन में वो होता है हमारा total feed per minute, per minute में हम कितनी फीड दे रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब जो हमारा सिक्स पैरामीटर है वो है हमारा machining power. Machining power is a product of cutting force and cutting velocity. Multiplication होता है किस किस का, कटिंग फोर्स का और कटिंग वेलोसिटी का, जिसमें ये पी एस हमारा क्या है कटिंग फोर्स और वी सी क्या है कटिंग वेलोसिटी, इसको हम पी एम से डिनोट करते हैं मशीनिंग पावर को, ठीक है दोस्तों। सो I hope दोस्तों आपको lathe machine के बारे में काफ़ी सारी जानकारी मिली होगी और आपको कहीं ना कहीं इसका फ़ायदा भी होगा। और हाँ दोस्तों, अगर आपको lathe machine के बारे में कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो या फिर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो आप इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।